हेलो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे drama and art in education के यूनिट वन का first topic enhancing learning through drama for children with and without special needs strategies and adaptations. इस कॉन्सेप्ट में हम देखेंगे कि जो बच्चे स्पेशल नीड्स वाले हैं और जो बच्चे जनरल हैं, नॉर्मल बच्चे हैं, उन्हें आप drama की हेल्प से कैसे पढ़ा सकते हैं, क्या Strategies आपको लेनी पड़ेंगी और किस तरीके से आप बदलाव कर कर उन Strategies को स्पेशल नीड्स वाले बच्चों को भी यूज़ कर सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। Research evidence proves drama's effectiveness to support all the skills mentioned earlier. One such research is NICE, where 12 countries were involved and the results showed that 22 competencies are enhanced through drama in school. The UNESCO Declaration 2006 says culture and the arts are essential components of a comprehensive education leading to the full development of the individual. Therefore, arts education is a universal human right for all learners. Research shows that many methodologies involving drama can be used to teach language as well as provide students an opportunity to understand subjects such as economics and marketing from different perspectives. This also helps interpersonal relation and leadership skills. यहाँ पे हमने देखा कि drama and art education बच्चों के लिए क्यों ज़रूरी है, क्या उनके लिए फ़ायदे हैं। कई रिसर्चेज भी की गई हैं जिन रिसर्च ने कहा है कि आप drama की हेल्प से बच्चों को बेहतर तरीके से पढ़ा सकते हैं। यूनेस्को ने यहाँ तक कहा है कि कल्चर एंड आर्ट्स बच्चों के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है, बच्चों के फुल डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और art education universal human right है सभी लर्नर्स के लिए। तो जब इतना इम्पॉर्टेंट है drama and art तो हमें इसको एफिशिएंटली यूज़ करना आना चाहिए। इसके लिए Strategies और adaptations ज़रूरी हैं। Techniques used in drama are modulation of voice and speech, movement, improvisation, observation, imitation, presentation, etc. Teachers are often compared with actors of a play as they have to knock the senses of students. यानी कि अगर हम drama को क्लासरूम में समझने की कोशिश करें तो टीचर्स हैं वो प्ले के एक्टर्स हैं और स्टूडेंट्स ऑडियंस हैं, और टीचर्स को अपनी एक्टिंग के द्वारा बच्चों को अपना कॉन्सेप्ट समझाना होता है या बच्चों के सेंसेस में वो पॉइंट ऑफ व्यू अपना आंसर, अपना पॉइंट ऑफ व्यू प्रेजेंट करना होता है। और drama की टेक्निक, drama की टेक्निक या तकनीक है कि आप अपनी आवाज़ में उतार चढ़ाव लेकर आते हैं, जिसे हम वॉइस मॉड्यूलेशन कहते हैं, अपने बॉडी स्ट्रक्चर में मूवमेंट्स होते हैं, इम्प्रोवाइजेशन है कि जो टॉपिक है उसको आप अपने तरीके से बेहतर बनाते हो, खुद की ऑब्जर्वेशन उसमें इन्वॉल्व करते हो, अच्छा टॉपिक प्रेजेंटेशन करते हो, ये सारी drama की टेक्निक्स हैं। एक टीचर अपनी क्लास में खुद एक हीरो बनकर अपने बच्चों को पढ़ाता है और अपने टॉपिक को बच्चों के सामने कवर करता है।
But all these activities requires the earlier mentioned skills to develop. Therefore, teachers are also needed to sharpen these skills which could be very effective in their execution of lesson in classroom. तो अगर हम टीचर को drama का एक्टर कह रहे हैं, प्ले कह रहे हैं, हीरो कह रहे हैं, तो उसके अंदर वो सारी स्किल्स होनी चाहिए जो drama में ज़रूरी हैं। इसलिए टीचर्स को भी अपनी स्किल्स को बेहतर बनाना चाहिए और अपनी क्लास में लेसन को अच्छे से पढ़ाने के लिए इन स्किल्स को यूज़ करना चाहिए। दो टाइप के स्किल्स हैं, role playing and simulation. Role playing पहले देखते हैं। Role playing is an acting out और performing of a particular role in accordance with how it is perceived socially. It is derived from social drama involving complex social issues. This form can be used in classroom situation to understand literature, history and other paper which is a little drama. It is pleasurable teaching technique for students which are physio psychologically sound. Role playing में आप किसी पर्टिकुलर व्यक्ति का रोल प्ले करते हो, जैसे आप रामायण अगर नाटक करते हो रामायण का, तो आप उस रामायण में सीता का रोल प्ले करते हो, या फिर आप उसमें कोई दुर्योधन, महाभारत में दुर्योधन का रोल प्ले करते हो, तो ये उसका कैरेक्टर प्ले करना रोल प्लेइंग होती है कि आप किसी के पॉइंट ऑफ व्यू को प्रेजेंट करने के लिए खुद उस रोल का हिस्सा बन जाते हो। तो ये सब है रोल प्लेइंग का। अगला है सिमुलेशन, जिसमें हम कोशिश करते हैं कि हम सच्चाई को या वास्तविकता तो वास्तविकता को जितना हो सके उतना सही तरीके से दिखा सकें, सिमुलेट कर सकें। Simulation is enacting और recreating a reality as truly as possible which includes instructional elements true, जिसमें हम रियलिटी को वापस से रिक्रिएट करने की कोशिश करते हैं। जैसे अगर हम रामायण का सिमुलेशन करें तो हम वैसा ही माहौल क्रिएट करेंगे और उसी में रामायण को प्ले करेंगे। जबकि रोल प्लेइंग में आप उसको वास्तविकता को नहीं करते, सोसाइटी में जो इमेज है, जो व्यू पॉइंट है, उसको प्रेजेंट किया जाता है। Simulation method helps students to explore, navigate and obtain more information about that system और environment. It is a very effective method in teaching learning situation, but let explore here. It is used in different levels of education. Simulation का एक एग्जाम्पल हम संसद का ले सकते हैं कि संसद में बिल कैसे पास होते हैं, ये समझने के लिए हम पूरी एक संसद का सिमुलेशन कर सकते हैं। अपनी क्लास में ही ऐसा अरेंजमेंट करवा सकते हैं कि हम लगे संसद भवन पे बैठे हैं और हर बच्चा फिर उसमें अपना रोल प्ले करेगा। तो रोल प्लेइंग और सिमुलेशन दोनों की हेल्प से बच्चे उस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ सकेंगे। तो ये दो एडेप्टेशंस हैं, रोल प्लेइंग और सिमुलेशन, जिनकी हेल्प से हम drama को क्लास में यूज़ कर सकते हैं। और टीचर को drama का हीरो कहा गया है, इसलिए उसको अपनी स्किल्स होनी ज़रूरी हैं। आइए अब देखते हैं हम कौन-कौन से स्किल्स और ज़रूरी हैं और किस तरीके से हम स्पेशल नीड्स वाले बच्चों के लिए drama को यूज़ कर सकते हैं। तो स्पेशल नीड्स वाले बच्चों के लिए drama अडेप्ट करने के लिए, स्ट्रैटेजी यूज़ करने के लिए हमें आइडेंटिफाई करनी पड़ेंगी उनकी यूनिक नीड्स। हर बच्चे की अपनी अलग रिक्वायरमेंट होती है, अलग स्पेशल नीड होती है। मान लीजिए कोई बच्चा अगर अच्छे से सुन नहीं सकता है या उसको सुनने में प्रॉब्लम है, कोई बच्चा ऐसा होता है जिसको देखने में प्रॉब्लम है, कोई समझने में प्रॉब्लम है, तो ये सारी स्पेशल नीड्स वाले बच्चे हैं। तो हमें पहले आइडेंटिफाई करना है कि बच्चे की नीड क्या है और उस हिसाब से आप अपने प्ले को एडजस्ट कर सकते हैं।
सेकंड है प्रॉपर लैंग्वेज का यूज़ करना। आपको ऐसी लैंग्वेज यूज़ करनी है जो सभी बच्चों को अच्छे से समझ में आ सके। Third is see what you can do to help students succeed in drama. यानी आप अपनी तरफ से बच्चों में क्या इनपुट दे सकते हो, जैसे उन्हें रोल एलोकेट करना, उनकी हेल्प करना, उनकी प्रॉप बनाने में हेल्प करना, उनको गाइड करना, आपको एज अ टीचर उनकी क्या हेल्प करनी चाहिए। Fourth is treat all students equally, यानी कोई भी स्टूडेंट चाहे वो स्पेशल नीड का हो या जनरल स्टूडेंट हो, सबको आप इक्वली ट्रीट करेंगे। कुछ बच्चे एक्टिंग में अच्छे होते हैं, कुछ drama प्ले करने में अच्छे होते हैं, कुछ स्क्रिप्ट राइटिंग में अच्छे होते हैं, तो आप उनकी स्किल के बेसिस पर उन्हें डिफ्रेंशिएट नहीं करेंगे, इक्वली ट्रीट करेंगे, सबको इक्वल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ देंगे। क्योंकि drama को सक्सेसफुल बनाने के लिए सारे एलिमेंट्स ज़रूरी हैं, तो सभी बच्चों को इक्वली ट्रीट करिए। Fifth is focus on what they can rather than what they can't, यानी इसमें आपको ध्यान रखना है कि बच्चे क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते उसको आपको छोड़ना है, और क्या कर सकते हैं उन चीज़ों को उन्हें बेटर करना है। जैसे अगर कोई बच्चा सुन कम सकता है लेकिन वो याद अच्छे से कर सकता है, तो आप उन्हें उसके अकॉर्डिंगली रोल दीजिए। इसके साथ ही ramps, infrastructure, large print, braille वाली ऑडियो स्क्रिप्ट्स, ये सारी चीज़ें आप उन्हें प्रोवाइड करवाइए ताकि उनकी स्पेशल नीड्स को ध्यान में रखा जा सके। अगर कोई बच्चा डिसलेक्सिया से पीड़ित है तो आप उसे स्क्रिप्ट पहले से ही दे दिए ताकि वो पहले से उसको याद कर सके और उसका टाइम बच सके। तो ये सारी Strategies हैं, एडेप्टेशंस हैं जो सामान्य और विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों के लिए नाटक द्वारा अधिगम में ज़रूरी हैं। तो नाटक की रणनीतियाँ और अनुकूलन, इन्हें हम हिंदी में कहते हैं Strategies यानी रणनीति, adaptation यानी अनुकूलन, किस तरीके से आप इन्हें बदलाव करेंगे। तो नाटक की रणनीतियाँ नाटकीय कला में शिक्षकों द्वारा नियोजित उपकरण एवं तकनीकें हैं। टीचर कौन-कौन से उपकरण यूज़ करता है, क्या तकनीक यूज़ करता है, ये उसके उपकरण और तकनीक हैं। इनके माध्यम से छात्र अपनी टीम वर्क, चरित्र विकास, कहानी और प्रदर्शन कौशल को बढ़ाते हैं और छात्र स्वयं सीखने के लिए प्रोत्साहित होते हैं। इसमें कुछ एक पार्ट हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि नकल करना, जिसे हम सिमुलेशन कहते हैं। अगला है भूमिका निभाना, जिसे हम रोल प्लेइंग कहते हैं। थर्ड है क्या हो अगर, यानी ऐसी सिचुएशन दी जाती है जिसके आगे बच्चे को खुद सोचकर काम करना होता है। फोर्थ है अंतरंग मित्र, यानी कि इसमें दो परस्पर विरोध विचारधाराएँ प्रेजेंट की जाती हैं। किसी भी टॉपिक के ऊपर जब हम कन्फ्यूजन में होते हैं तो दो पक्ष होते हैं, एक परी वाला जो सकारात्मक होता है, दूसरा शैतान वाला नकारात्मक, जो हम कई बार मूवीज़ में, सीरियल्स में भी देखते हैं। फिर है विशेषज्ञ का मंत्र, जो काल्पनिक दुनिया के ऊपर बेस्ड होता है, जिसमें हम काल्पनिक दुनिया में जाते हैं और वहाँ ऐसी सिचुएशंस क्रिएट होती हैं, उसके ऊपर आपको ध्यान देना होता है। तो ये सारी Strategies हैं, हैं जो हम बच्चों को पढ़ाने के लिए यूज़ करते हैं। इन्हीं को विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों के लिए कैसे ढालें, उसे हम अनुकूलन कहते हैं।
तो विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों को किसी भी तरीके से हमें सामान्य बच्चों से कम नहीं समझना है। हर बच्चे में कोई ना कोई छुपी हुई कैपेसिटी होती है और उसी को हमें यूज़ करना है। तो यहाँ पे बच्चे की आवश्यकताओं को समझना, उनका प्रॉपर हेल्प करना, सभी बच्चों को समान रूप से ट्रीट करना, ये सब टीचर के लिए ज़रूरी है। इसके साथ ही हम देखेंगे कि बच्चों के लिए क्या फ़ायदा होता है। तो इससे स्टूडेंट और टीचर दोनों को फ़ायदा होता है। टीचर का भी टाइम बचता है और बच्चे भी आसानी से सीख सकते हैं। अच्छा प्रशिक्षण मिले और बेहतर पाठ्य योजना बनाई जाए तो विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे नॉर्मल बच्चों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल सकते हैं। इसकी हेल्प से बच्चे सामाजिक कौशल विकसित होता है बच्चों में और विशेष आवश्यकता वाले बच्चे समाज में भी खुद को एक अच्छी जगह पर खड़ा पाते हैं। छात्रों को मुख्य धारा में जोड़ने में मदद मिलती है। बच्चों को खेलने का समय मिल जाता है, उनका आत्मसम्मान बढ़ता है, सहयोग करना सीखते हैं और कुल मिलाकर अपने देश की प्रगति में अपना योगदान दे सकते हैं। तो ये हमने देखे drama and art का एजुकेशन में क्या यूज़ है, किस तरीके से आप इन्हें स्पेशल नीड्स वाले बच्चों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और इनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे मीडिया एंड इलेक्ट्रॉनिक आर्ट्स।